हेलो फ्रेंड, मैं Sanjay Gop स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फ्रेंड बात करने वाले हैं rrb Mumbai के Alp Technician भर्ती एग्जाम 2018 के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स अभी तक जो है Alp Technician भर्ती एग्जाम 2018 का फुलफिल, उसका वैकेंसी को फुलफिल नहीं किया गया, पूरा नहीं किया गया। कारण यह है कि कुछ कैंडिडेट्स का वहाँ से अभी rrb Mumbai से या बाकी आरआरबी से भी जो है, अभी इस वीडियो में rrb Mumbai का बात कर रहा हूँ, तो rrb Mumbai के काफ़ी कैंडिडेट का जो है वो Re-Medical हो चुका है, उसका रिजल्ट भी नहीं आया है, या ऐसे कैंडिडेट भी जो है स्टैंडबाय कैंडिडेट में है जिनका कुछ एक मार्क्स से, पॉइंट मार्क्स से जो है वो छूटा हुआ है, जिस कारण से उन्हें स्टैंड बाय में रखा गया है और उनका अभी तक जो है स्टैंड बाय को एक भी रिप्लेसमेंट पैनल वहाँ से जारी नहीं किया गया, जिससे उनका स्टैंड बाय क्लियर हो, ठीक है। और ऐसे बहुत से कैंडिडेट वहाँ rrb Mumbai के हैं जिनका Re-Medical हो चुका है और उनको भी ज्वाइन जो है नहीं मिला है, वो जबकि उनके कट ऑफ मार्क्स जो है फाइनल जो कट ऑफ मार्क्स था उससे काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो काफ़ी कैंडिडेट ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या Re-Medical वालों का जो है वो ज्वाइनिंग होने वाला है या नहीं अगर मेडिकल पास हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में फ्रेंड सारा बात करेंगे कि अगर आपका Re-Medical हुआ है, अगर वो आप Re-Medical पास हो जाते हैं तो क्या आपका जो है वो ज्वाइनिंग होगा या नहीं होगा, या स्टैंडबाय कैंडिडेट का क्या होगा। तो फ्रेंड ये एक जो है rrb Mumbai से आरटीआई का रिप्लाई आया हुआ है, इसमें सारा कुछ बताया गया कि क्या कितना रिप्लेसमेंट पैनल वहाँ से आने वाला है, मतलब कि कितना रिप्लेसमेंट पैनल आने वाला है ताकि स्टैंड बाय के कैंडिडेट को क्लियर क्लियर किया जा सके, और क्या Re-Medical वालों का क्या रूल है उनको लेने का, कि अगर वो Re-Medical पास आउट हो जाते, पास हो जाते तो उनको किस आधार पे जो उनको लिया जाता है, ठीक है, और क्या उनका जो रूल है, ये सारा कुछ इसमें आरटीआई में देखेंगे। तो फ्रेंड उससे पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दी ताकि इस तरह रेलवे से जुड़ी अपडेट आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एक आरटीआई रिप्लाई आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। इनका नाम जो है मैंने हाइड कर दिया, ठीक है, पर्सनल इशू के कारण। तो ये जो देखिए रेफरेंस दो जुलाई को इन्होंने जो है आरटीआई लगाया था और इसका रिप्लाई जो आपको वो मिल चुका है छः पाँच तारीख को, ठीक है, पाँच जुलाई को। तो चलिए देखते हैं क्या इसमें लिखा गया है, ठीक है। The RRB Mumbai is in receipt of your application dated दो सात in which you have asked to certain information related to C N zero one दो हज़ार अठारह L P N technician item wise information furnish as under, ठीक है। एक और दो में इनको कम्युनिटी वाइज पूछा था। Final cut off of marks is available on official website of RRB Mumbai, ठीक है। तो फ्रेंड इसने कम्युनिटी वाइज जो है कट ऑफ पूछा था, जिसने एक और दो नंबर क्वेश्चन में इन्होंने कहा कि वो आरआरबी के वेबसाइट पे आप जो है मुंबई पे विजिट करेंगे तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन का इनका जवाब था your over rank is तीस हज़ार पाँच सौ पंचानवे for the post of technician, इनका जो है अपना रैंक इन्होंने पूछा था, ठीक है। आगे इनका सारा कुछ बताया गया था कि signal application call for application and C E N zero one दो हज़ार, ठीक है। टोटल छः नंबर का आप जो कि आंसर देखिए, पाँच नंबर तक इन्होंने अपना पर्सनली पूछा था। छठा नंबर का क्वेश्चन इनका आ, क्या था पता नहीं, लेकिन देखिए आंसर क्या दिया, टोटल बारह सौ तिहत्तर कैंडिडेट, ठीक है, are in wait list for the post of technician and तीन सौ अंठानवे for the post of ALP, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ से टोटल जो है तीन सौ अंठानवे कैंडिडेट एएलपी के लिए वेटिंग में है और बारह सौ तिहत्तर कैंडिडेट जो है वो Technician पोस्ट के लिए आपके जो है स्टैंड बाय में है, ठीक है। और फ्रेंड यहाँ पे कहा गया कि कम्युनिटी वाइज जो है डाटा को मेंटेन नहीं किया जा, किया जाता है, जिस कारण से ये नहीं बताया जा सकता कि बारह सौ तिहत्तर में S T S T S T S C O B C candidate E W S candidate कितने हैं और आपका जो एल पी में भी तीन सौ अंठानवे कैंडिडेट है, इसमें एस टी के कितने हैं, ओ बी सी के कितने हैं, एस सी के कितने हैं, ये जो आपको ये बताया नहीं जा सकता क्योंकि कम्युनिटी वाइज डाटा हम लोग मेंटेन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये rrb Mumbai का कहना है, ठीक है। सातवां क्वेश्चन का इन्होंने क्या आंसर दिया है कि देखिए सातवां क्वेश्चन का आंसर दिया है total result of the vacancies related in C N zero one दो हज़ार अठारह have been issued, जो है वो आ, कहा गया इशूड है, ठीक है। आठ और नौ का क्या क्या है, joining and training of the candidate is done by zonal railway. इन्होंने कुछ ज्वाइनिंग या ट्रेनिंग के संबंधित कुछ पूछा था कि कितने कैंडिडेट ने जो है rrb Mumbai को ज्वाइन किया, तो इन्होंने कहा कि वो जोनल रेलवे का काम है। ये बात भी सही है फ्रेंड, ट्रेन आपका जो है पैनल निकालने तक का काम आरआरबी का होता है, ठीक है, बोर्ड का होता है। उसके बाद आपका ट्रेनिंग का और ज्वाइनिंग का काम जो होता है वो आपका जोनल रेलवे का हेडक्वार्टर करता है, ठीक है। तो आप जो अगर ज्वाइनिंग या ट्रेनिंग से रिलेटेड कुछ आप जानना चाहते हैं तो आप जो है जोनल रेलवे में अपना आरटीआई लगाइएगा तो आपको उसका जवाब जो है वो मिल पाएगा, ठीक है। दसवां क्वेश्चन इनका आंसर क्या दिया है, देखो first right of appointment is candidate whose remedical appeal has been accepted. Friend ये आपको जो है जानना चाहिए सब कैंडिडेट को, Re-Medical वालों को खासकर ये बात जानना चाहिए कि उनको क्या जो है वो रूल है, क्या उनको अधिकार है, ठीक है। देखिए दसवां में है the first right of appointment is of candidate whose remedical appeal has been accepted, a few of such cases are pending and are under process. Friend इसमें कहा गया कि पहला आपका जो अधिकार है वह Re-Medical कैंडिडेट का है जो पास हो जाते हैं, Re-Medical में पास हो जाते हैं, मतलब कि वो मेन पैनल के कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, लेकिन किसी मेडिकल इशू के कारण उनको जो है वेटिंग में डाल दिया, मतलब स्टैंड बाय में रख दिया, उनका फिर Re-Medical हुआ। अगर वो Re-Medical में पास हो जाते तो उनको जो है पहले जॉब लिया जाता ले जा लिया जाएगा, इसके बाद वेटिंग कैंडिडेट को जो है वो कंसिडर किया जाएगा। इसमें साफ साफ लिखा आप देख सकते हैं, the first right to appointment of candidate whose remedical appeal has been accepted, a few of such cases are pending and are under process. तो कुछ ऐसे केसेस हैं जो Re-Medical के वो अंडर प्रोसेस में है, मतलब वो प्रोसेस में है, लगभग एक जुलाई के लास्ट तक या अगस्त में आपका जो है वो आज आ जाएगा, ठीक है, Re-Medical वालों के लिए, ठीक है। Only after these remedical cases are finalised and appointment to this candidate is finalized can the candidate in the standby list be considered for appointment against demand of replacement panel made by the zonal railways. Friend इसमें साफ साफ कहा गया है कि पहले जो है Re-Medical कैंडिडेट जितना है उनको ले लिया जाएगा जिनका कट ऑफ मार्क्स ज़्यादा है, ठीक है। कट ऑफ मार्क्स मतलब कट ऑफ को जो पार किए, अगर वो Re-Medical उनका हुआ, अगर वो Re-Medical पास हो जाते हैं तो उनको पहले लिया जाएगा। अगर उसके बाद कोई डिमांड अगर जोनल रेलवे से आता है तो स्टैंडबाय कैंडिडेट को उस पर रिप्लेसमेंट पैनल के तौर पर उस पर लिया जाएगा, ठीक है। आप समझ गए होंगे फ्रेंड कि अगर कोई कैंडिडेट स्टैंड बाय में है जिनका मार्क्स कम है और कोई एक ऐसा कैंडिडेट है जिनका मार्क्स कटअप से ज़्यादा है लेकिन वो किसी मेडिकल वश के कारण, मेडिकल इशू के कारण Re-Medical में चला गया, अगर वो Re-Medical पास हो जाता है तो पहले अधिकार Re-Medical कैंडिडेट का है कि पहले उसको जॉब मिलेगा, उसके बाद standbycandidates को जॉब मिलेगा अगर जोनल रेलवे से डिमांड आता है रिप्लेसमेंट पैनल का तब, ठीक है। तो यहाँ आगे क्या लिखा है देखिए, total replacement panel category and community wise demand from zonal railways under C E N zero one दो हज़ार अठारह for the post of L P and technician till date copy is enclosed. Friend इसमें जो है कितने कैंडिडेट का जोनल रेलवे से डिमांड आया है वो सारा कुछ इसमें कम्युनिटी वाइज जो है वो आगे जो है एक पीडीएफ में दे दिया गया, वो भी मैं आपको शो करूंगा। फ्रेंड उससे पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपको पसंद आया फ्रेंड अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए, ताकि जितने कैंडिडेट जो है Re-Medical के वालों हो चाहे standbycandidates के कैंडिडेट्स हो, ठीक है, स्टैंड बाय लिस्ट के कैंडिडेट, उनको जो है ये बात पता चले कि उनको क्या अधिकार है, Re-Medical कैंडिडेट को क्या अधिकार है और जो वेटिंग कैंडिडेट को क्या अधिकार है, ठीक है, आपको इससे पता चल जाएगा। आगे मैं वो आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसमें फ्रेंड जनरली वही कहा कि if you are not satisfied with replying in में under section 19 the right to information act 2005 to the first appeal authority within thirty days. तो फ्रेंड अगर आप इस रिप्लाई से संतुष्ट नहीं है तो आप जो 30 दिनों के अंदर में आप जो दोबारा आरटीआई कर सकते हैं, ठीक है, आरटीआई फाइल आप जो कीजिएगा तो आपको उसमें रिप्लाई दे दिया जाएगा। तो चलिए उस पीडीएफ को देखते हैं कि जिसमें कम्युनिटी वाइज जो है कितना रिप्लेसमेंट पैनल आएगा। साफ साफ सुनिए क्या लिखा है, उसमें कितना रिप्लेसमेंट पैनल आएगा ये कम्युनिटी वाइज दिया, मतलब ओबीसी का कितना आएगा, एसटी का कितना आएगा, सारा कुछ उसमें बताया गया। वो डाटा मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड। उससे पहले चैनल पर नए तो फ्रेंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए उस डाटा को देख लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए वो हमारा डाटा यहाँ जो वो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। चलिए आपको यहाँ पे दिखाते हैं कि कितने कैंडिडेट का जो है Technician में पहले देख लेते हैं कि कितने कैंडिडेट का जो है वो यहाँ पे रिप्लेसमेंट पैनल आना है। उसका रेटल रेलवे का जो लेटर डेट है वो साथ में दिया गया है और यहाँ पे फ्रेंड करेंसी ऑफ पैनल भी दे दिया गया है। आप यहाँ पे कोना में देख सकते हैं, राइट साइड पे कॉर्नर पे आपको जो यहाँ पे दिख रहा होगा करेंसी ऑफ पैनल। तो फ्रेंड करेंसी ऑफ पैनल क्या बताता था, ये एक तरह से वैलिडिटी ऑफ पैनल है। पैनल का वैलिडिटी जो पैनल जारी होने के कितने दिनों के बाद जो है उस वो कैंडिडेट जितने लिस्ट में है उनको अपॉइंटमेंट ले लिया जाता है, पैनल का वैलिडिटी होता है। तो इससे कोई मतलब नहीं फ्रेंड, आपका जो पैनल में नाम आ गया तो आपका जो ज्वाइनिंग होना है, ठीक है, ये रेलवे के तरफ तरफ से डिले हो रहा है, आपकी तरफ से इसमें कोई डिले नहीं होता है, जिस कारण से इसमें जो है एक ईयर तक का होता है, ठीक है। ये रिटर्न में एक ईयर रहता है, लेकिन एक साल का जीएम भी बढ़ाते हैं, उसके बाद जो है वो दो तीन साल तक का हो जाता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये रेलवे का अपना प्रॉब्लम है, तो उससे हमें कोई मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखिए क्या दिखा है, रिप्लेसमेंट पैनल Technician कैटेगरीज, ठीक है। आगे फ्रेंड इसमें एक बात और मैं मैंने बताना भूल गया था, ठीक है। इसमें एक बात और है कि काफ़ी कैंडिडेट ये क्वेश्चन करते हैं कि एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट का क्या सीट नॉर्मल को दिया जाएगा या नहीं, और क्या पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो होते हैं उनका सीट नॉर्मल कैंडिडेट को दिया जाएगा या नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड उसके लिए भी एक रूल है जिसमें आप जो है नोटिफिकेशन में 9.6 के आप जो है ए नंबर पैराग्राफ में आप देखेंगे तो उसमें आपको वो रूल रूल मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या लिखा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, if ex serviceman not found vacancy filled by normal candidate for the that community. अगर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट नहीं मिल पाता है तो आप जो है नॉर्मली कैंडिडेट से उस वैकेंसीज को फिल कर सकते हैं, बशर्ते कि वो उसी कम्युनिटी का हो। मतलब कि एक सर्विसमैन अगर ओबीसी सीट का फुलफिल नहीं हो पा रहा कैंडिडेट ने, तो ओबीसी का आप जो है नॉर्मल कैंडिडेट को उसमें वैकेंसी में ले सकते हैं, ठीक है, उससे जिसका कम नंबर रहे, ठीक है, मतलब उसके आसपास का नंबर जिसका रहे वो आप जो है उसको ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड इसमें जो है वो बात मैं आगे एक रूल में करूँगा एक वीडियो में, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं कि कितने कैंडिडेट का जो यहाँ से रिप्लेसमेंट पैनल आना है rrb Mumbai से Technician का, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए railway zone W R western railway का यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे कितना है। तो ये जो है कैटेगरी नंबर 146 का है, Technician ग्रेड वेल्डर का, Technician थ्री का वेल्डर का है। इसमें यूआर का एक कैंडिडेट का पर रिप्लेसमेंट शो कर रहा है, ठीक है। एससी का जीरो, एसटी का भी जीरो है यहाँ पे, ओबीसी का भी जीरो है। टोटल इसमें फ्रेंड एक कैंडिडेट का आएगा किसमें, तो कैटेगरी नंबर 146 में, ठीक है। पोस्ट कैटेगरी नंबर 146 में एक कैंडिडेट का आएगा। इनको लेटर डेट जो है वो दस अक्टूबर अक्टूबर में ही मिल चुका है, जबकि अक्टूबर के बाद कोई भी पैनल जो है जारी नहीं किया गया, ठीक है। डब्ल्यू आर का फ्रेंड देखिए यहाँ पे चौदह नंबर कैटेगरी में आपका Technician ग्रेड थ्री का ब्रिज का आने वाला है, जिसमें आपका ओबीसी का एक आएगा और आपका जो है टोटल इसमें भी एक ही आएगा, ठीक है। अगला बात करें फ्रेंड 136 का टेलीकम्युनिकेशन का, तो इसमें फ्रेंड देखिएगा आप जो ओबीसी का भी इसमें एक ही आएगा और इसमें टोटल भी एक ही आना है, ठीक है। 134 का अगर बात करें टेक, टेक सिग्नल का, तो फ्रेंड इसमें यूआर का पाँच कैंडिडेट का रिप्लेसमेंट पैनल आएगा और एससी का दो, एसटी का तीन और ओबीसी का दो। टोटल इसमें फ्रेंड बारह कैंडिडेट का जो है वो रिप्लेसमेंट पैनल आना है, ठीक है। और बात करें हम लोग 47 कैटेगरी नंबर का Technician इलेक्ट्रिकल पावर का, तो इसमें फ्रेंड टोटल एक कैंडिडेट आपका ओबीसी से आएगा और एक कैंडिडेट आपका यूआर से आएगा, तो टोटल इसमें दो कैंडिडेट का आपका रिप्लेसमेंट पैनल आएगा किसमें, तो 47 वाला कैटेगरी में, ठीक है। बात करें वहीं अगर 57 number category technician electrical EMU का, तो इसमें फ्रेंड टोटल एक कैंडिडेट का आएगा और वो फ्रेंड यूआर का कैंडिडेट होगा, ठीक है। अगला बात करें फ्रेंड 2018 वाले का ही वैकेंसी में अगर उनचास नंबर कैटेगरी का, तो इसमें देखिए आपका टेक्निकल इलेक्ट्रिकल होता है, तो टेक्निकल इलेक्ट्रिकल में इसमें फ्रेंड एक नंबर एक कैंडिडेट का आएगा ओनली ओबीसी का, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर का, नॉन क्रीमी लेयर का इसमें एक कैंडिडेट का आएगा। बात करें अगर 126 नंबर कैटेगरी का, तो इसमें फ्रेंड आप देख सकते हैं कि इसमें टोटल दो है, दो कैंडिडेट का आएगा। बात करें अगर चौवन का टेक्निकल इलेक्ट्रिकल टीआरएस का, तो टीआरएस डिपार्टमेंट में भी फ्रेंड एक कैंडिडेट का रिप्लेसमेंट पैनल यहाँ से शो कर रहा है, ठीक है। कैटेगरी नंबर आपका अंठानवे का बात करें या छियासठ का बात करें तो इसमें भी दो दो कैंडिडेट का आने वाला है, पचास में एक कैंडिडेट का आएगा। अगला बात करें अगर पच्चीस में सबसे ज़्यादा डिमांड फ्रेंड पच्चीस नंबर का ही क्वारीज रहता है, क्वारीज भी मेरे पास जो कमेंट में आता है उसमें भी कहा जाता है कि पच्चीस नंबर का कितना आएगा, तो आप लोग देख लीजिए पच्चीस नंबर में खुद की कितना कैंडिडेट का वहाँ से रिप्लेसमेंट पैनल आएगा, ठीक है। तो एक तो आपका यूआर का आ गया, दो कैंडिडेट आपका एनसीएल का आ गया ओबीसी का, तो इसमें आपका टोटल तीन कैंडिडेट का ही दिया है, काफ़ी कम है पच्चीस का, ठीक है। बावन नंबर में भी आपका तीन है, तिरपन में भी तीन है। और एलपी का फ्रेंड बता दें कि एलपी में कैटेगरी नंबर में एक जो आपका इलेक्ट्रिकल है उसमें आपका टोटल चौदह नंबर चौदह कैंडिडेट का यहाँ से रिप्लेसमेंट पैनल आएगा। डेट आप देख सकते हैं उन्नीस जनवरी 2021 को उनको रेलवे डेट प्राप्त हो चुका है, लेकिन फ्रेंड यहाँ से जनवरी फरवरी से बात करें तो एक भी यहाँ से रिप्लेसमेंट पैनल जो है वो नहीं जारी किया गया, तो ये आ सकता है, ठीक है। अगला फ्रेंड बात करें हम लोग आपका जो है Technician ग्रेड थ्री का ई एल वर्कशॉप का, तो इसमें आप देखेंगे कि टोटल एक कैंडिडेट का आएगा, फोर्टी सेवन में भी दो कैंडिडेट का है, उनचास में पाँच कैंडिडेट का, इक्यावन में आपका तीन है, ठीक है, बावन में आपका दो है, तिरपन में आपका दो है। फ्रेंड सबसे ज़्यादा देखिए आप चौवन कैटेगरी में, चौवन कैटेगरी में कितना छत्तीस है, ठीक है, एक सौ छब्बीस में एक है और टेक सिग्नल का एक सौ चौंतीस में यहाँ पे तेरह कैंडिडेट। तो आप जो है इसको जोड़ सकते हैं। इस पीडीएफ को फ्रेंड आप जो है प्राप्त कर सकते हैं हमारे telegram Group से, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। फ्रेंड आप Instagram से भी इसको प्राप्त कर सकते हैं, फेसबुक से भी आप जो है मेरे पेज का लिंक दिया गया है उससे भी आप जो है इसको प्राप्त कर सकते हैं और आप इसमें मिला सकते हैं कि कितने कैंडिडेट का है जो रिप्लेसमेंट पैनल यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं, ये पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस का डेट पे यहाँ पे दिखा रहा है, शो कर रहा है, तो ठीक है फ्रेंड। तो ये अभी तक जो है पंद्रह छः के बाद एक भी सोलह छः सॉरी सोलह छः का डेट दिखा रहा है, तो सोलह छः के बाद एक भी जो है यहाँ से रिप्लेसमेंट पैनल जो है जारी नहीं किया गया, मतलब ये आने वाला है। और इसका आप जो है वैलिडिटी भी, करेंसी भी आप पैनल का करेंसी जो है यहाँ पे देख सकते हैं कब तक ये वैलिड है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको आशा करते हैं वीडियो पसंद आया। वीडियो कुछ ज़्यादा लंबा हो गया लेकिन सारा इन्फॉर्मेशन का ही वीडियो था, ठीक है। तो फ्रेंड और जो कुछ और कुछ डाटा अपडेट आएगा या तो मैं आपको शेयर कर दूंगा। फ्रेंड आपको भी कुछ अगर पता चले तो आप जो है ईमेल के माध्यम से मुझे पर्सनली ईमेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं Instagram पे, फेसबुक पे, उसका भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।